भगवान हर जगा निवास करते हैं कई बार लोग अगर कुछ गलती करना होता है तो इधर उधर देखतेंगे चारों और देखेंगे कई क्यामरा तो नहीं है कई लोग हमको देख तो नहीं रहे अगर क्यामरा का नजर नहीं है लोगों का नजर नहीं है तो गलत काम कर देते हैं लेकिन ये भी गलत है जहां पर क्यामरा का नजर नहीं हो किसी का नजर नहों वहां भगवान का नजर तो होता है हर जगे से आपको भगवान देख रहे हैं एक बार एक पिता ने अपने बेटा को सिखाया शिक्षा दिया, ज्यान दिया, उपदेश दिया, बेटा चोरी करना गलत बात है, इसलिए मैं तुम्हें बताता हूँ, सिखा रहा हूँ, जीबन में चाये कुछ हो जाए, कितना भी दुख आये, लेकिन कभी चोरी मत करना, ये बहुत बड़ा पाप है, बेटा चोटा सा था, पिता ने जैसा सिखाया, उसने सिख लिया, भगवान हर जगे से देखते हैं, इसलिए चोरी नहीं करना चाहिए, अब वो बेटा अपने पिता जी के साथ में एक बार बाहर जा रहा था, और रस्ते में चलते चलते, दुसरों के खेत में बड़ा अच्छा अच्छा फल भूक लगी, पिता ने देखा, दुसरों के खेत में अच्छे अच्छे फल लगे थे, तो पिता ने बेटा को का, तुम यहाँ पर खड़े रहो, में फल तोड़ के आता हूं, बेटा ने पूछा, पिता जी क्या ये फल हमारा है, पिता बुले, नहीं किसी और का है, किसका ह जाए, अगर कोई आये तो, अगर कोई देखे तो हमें अवाज लगा देना, बेटा बुला ठीक है, पिता जी चले गए फल तोड़ने के लिए, जैसे फल तोड़ने लगे, बेटा ने अवाज लगाया, पिता जी रुक जाओ, पिता ने कहा कि बेटा कोई आया है क्या, बे भगवान आपको चोरी करते हुए जरूर देख रहे हैं देखिए छोटे बच्चों को एक बार अगर आप कोई भी ग्यान देते हैं तो तुरंत वो उस ग्यान को स्विकार कर लेता है आज ये बालक के तब पिताजी आपी ने कहा था कि चोरी करना गलत बात है जहां लोग ना देखे वहाँ भगवान तो देखते हैं इसलिए जीवन में कभी गलती नहीं करने जाए तो आज इस पिताग को समझ में आया जो उपदेश में अपने बालक को देता हूं उसका पालन स्वयम को भी करना जाए कई वार हम अच्छी अच्छी ग्यान बच्चों को तो देते हैं लेकिन स्वयम भूल जाते हैं भगवान हर जगे से देखते हैं इसलिए हमें चाहिए कभी कहीं किसी के साथ में भी गलती गलत नहीं करना जाए प्यार से बुलो रधे रधे अरे जोड से बुलो ना मस्ती है